हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो वीडियो ऑफ मेडिकल लाबरेटरी टेकनोलोजी में आपके एक और वीडियो में स्वागत है आज हम देखेंगे बोरोसिल का यूवी स्ट्रिलाइजर के इस तरीके से हम जैसे चीजें स्ट्रिलाइज करते हैं तो यूवी की लाइट से कैसे स्ट्रिलाइज किया जाता है क्या इंस्टुमेंट है बोरोसिल क्या चीज है परफॉर्म क्या करता है आज उसके बारे में समझेगे हमारे पास है मैनुवल जो साथ में इंस्ट्रुमेंट के साथ में है हमारे अपास model नमबर है BUVC 21LOO2 यह एक manual है इसके अंदर इसकी सारी detail दी हुई है basic parts के बारे में बताया जा रहा है तो हम करते है manual को side और आपको बताएंगे कि किस तरीके से यह machine यूज की जाती है यहाँ पर क्या है यह हमारा एक आप देख सकते हैं box shape chamber है जिसको अगर मैं थोड़ा सा move करके दिखा हूँ तो back side में इसका power holder आप यहाँ देख पा रहे होंगे यहाँ आपकी एक IC fuse है fuse machine है और यह साथ में इसका carrying handle है यहाँ पर कुछ भी नहीं है एक simple जैसे आपका water bath होता है उसी तरीके से यह देखने में आपको दिखाई देगा यहाँ इसका यह timer knob है यहाँ अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर timing का off 1,2,3,4 इस तरीके से यह second यह आपका जो है पैनल हो गया इसका यह glass का पैनल है यह पूरा जो है फ्रेम यूवी प्रोटक्टेड शील्ड फ्रेम है यानि इससे जो यूवी लाइट की रेज जो है वो पास-on नहीं करती है यह इसका internal chamber है यहां देख सकते हैं आप यह एक UV light है यहां पर और यहां एक नीचे में आप देख सकते हैं यह भी एक UV light है उसके साथ में आप देखेंगे तो यहां पर यह हमारे पास यह स्टेज इस पर क्या होता है कि कोई भी समान आपको UV light से stylize करना है तो आप इसको अबजेक्ट है वो प्रॉपरली स्टेलाइज हो जाता है यानि free from microorganism हो जाता है जो कि UV light से किया जाता है किस तरीके से करना है कैसे करना होता है तो चलिए जानते हैं तो हमें यहां क्या करना है सबसे पहले हमें इसका power switch जो है वह on करना है जो कि power pod connected है आपके से इसके बाद ह में इस LED को open करना है LED open करने के बाद हम क्या करेंगे इसके अंदर यह अपका जैसे suppose यह मुझे मेरा cell phone जो है वह sterilize करना है with the help of UV तो मैं कुछ नहीं करूँगा simple इसका lid जो है वह open करूँगा करने के बाद मैं इसमें यह phone जो है वह इस तरीके से place कर दूँगा बीच में phone जो है आप off करके ही इसके अंदर रखें on condition में ना रखें उसके बाद यह लेड़ की जाएगी मुझे timing अब चेक करना है कि कितने time के लिए मुझे करना है suppose मुझे जो है इसको two minutes के लिए करना है तो मैं यहां पे इसको power को करूँगा on power on करते ही यहां पे आप देखेंगे जैसे ही मैं timer on करूँगा वहाँ light का signal वो on हो जाएगा प्रॉपर देखने के लिए हम इसका outer light जो है वो off कर देते हैं यहां पे आप देख पाएंगे कि जैसे ही मैंने timer on किया और timer two seconds पे किया यहा